जिन्दगी गुजर जाती है किसी को अपना बनाने के लिए बक्त लग जाता है उसके घर से अपने घर तक आने के लिए यूँ खामोस न रहा करो जबाब में नाजुक सवालात के सब्ड भी तरस जाते हैं तुम्हारे लबों पे आने के तूफानी शमंदर में मेरा प्रियाश यह रहेगा कि अपनी इस एकल काप्यपाट को स्रंगार से समाज की होगे चली एक भैतरीन या सार्थक काप्यपाट वही होता है जिसमें मनोरंजन अपनी मन की अभिवक्ती के साथ साथ एक सामाजिक शंदेश भी हो तूफानी समंदर में एक कस्ती दिखाई देती थी उन जुकी हुई निगाहों में शराफत दिखाई देती थी अब खोल न पाएंगे कभी उन खिड़कियों को हम के पार से जिसके कोई सूरत दिखाई देती थी हजारों के सहर में न कोई मका नजर आया हजारों के सहर में न कोई मका नजर आया बरा बरा बाजार भी सुनसा नजर आया एक मुद्द के बाद छुट्टियों में घर गया था एक दोस्त ना मिला तो सब कुछ बीरान में जर आया बहुत-बहुत सुक्रिया मुझसे जुड़े के लिए आप जुड़े हैं उससे खुशी हो रही है और उतना ही समझ भी रहे हैं लग रहा है कि हिंदी का विश्य उज्वल है हिंदी है और जब हिंदी होती है तो उसमें शब्द होते हैं और सब्द नहीं नहीं होते हैं तो कभी कविता बनती है तो कभी गजल बनती है कभी किसी की अभिवत्ती बनती है कभी अभिवासड बनता है कभी शायरी बनती है और ये शब्सब्द है मचलियों को आटा खिलाने का जमाना न रहा मचलियों को आटा खिलाने का जमाना जाता रहा पच्छियों को दाना चुगाने का जमाना जाता रहा वो गिरा था जमी पे भूख से गस्खाके सरावी समझ उसे गुजर कर जमाना जाता रहा पसीने से सीची बगिया की रुथ सोहानी नहीं होती भूख की चद में मुकमल कोई कहानी नहीं होती पसीने से सीची बगिया की रुथ सोहानी नहीं होती भूख की चद में मुकमल कोई जवानी नहीं होती पैदा हुआ तो बच्पन और मरा तो बुरापा था करीब को नसीब कदद जवानी नहीं होती करीब को नसीब करद जवानी नहीं होती